हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए current affairs का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं। यदि आप मेरे चैनल पर डेली current affairs की वीडियोस देखते होंगे तो आपको प्रैक्टिस सेट जरूर सॉल्व कर लेंगे। टोटल इस वीडियो में आपको पंद्रह क्वेश्चन में बताऊंगा और आपको पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करके लास्ट में कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर लिखना है कि आपका स्कोर कैसा रहा। यदि आप आगामी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या देने जा रहे हैं तो आपको प्रैक्टिस सेट जरूर देना चाहिए। आपको देख लेना चाहिए कि आप हमारी current affairs की तैयारी कैसी चल रही है। तो यदि आपको खुद को जज करना है तो आप इस वीडियो को जरूर सॉल्व करें, पूरा लास्ट तक सॉल्व करें, लास्ट में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे बनाए गए बहुत सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दिया करिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, साहित्य के लिए दो, वर्ष दो हज़ार एक में नोबेल पुरस्कार पाने वाले किस भारतीय मूल के मशहूर लेखक का लंदन स्थित अपने घर में पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? ऑप्शन ए है Naguib Mahfouz, B V S Naipaul, C Suruli Pramod या डी सेमस हेनी। तो आपको राइट आंसर इसका कमेंट बॉक्स में लिखना है मेरे साथ सॉल्व करके। तो आपके पास दो सेकंड का टाइम है दोस्तों, आपको राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B V S Naipaul. ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि साहित्य के लिए वर्ष दो हज़ार एक में नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय मूल के मशहूर लेखक जो थे वी एस नायपाल का लंदन स्थित अपने घर पर पचासी वर्ष की उम्र में उनका निधन हो गया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप मेरे साथ ज़रूर सॉल्व करिएगा लास्ट तक इस वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस पूर्व लोकसभा अध्यक्ष का तेरह अगस्त दो हज़ार अठारह को कोलकाता में नवासी साल की उम्र में निधन हो गया है? तो आपको बताना है। ऑप्शन है A Manohar Joshi, B Shivraj Patil, C Meira Kumar या डी सोमनाथ चटर्जी। आपके पास तीन सेकंड का टाइम है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सोमनाथ चटर्जी को। ठीक है, सोमनाथ चटर्जी को। देखिए दोस्तों, पूर्व लोकसभा अध्यक्ष जो थे सोमनाथ चटर्जी का तेरह अगस्त दो हज़ार अठारह को कोलकाता में निधन हो गया है और वह नवासी वर्ष के थे। पिछले काफ़ी दिनों से वो सोमनाथ चटर्जी बीमार चल रहे थे। आपको बता दें, यहाँ पे बात लोकसभा की हो रही तो लोकसभा के जो पहले अध्यक्ष थे, एक क्वेश्चन पूछा था एग्जाम में, पहले अध्यक्ष थे जी वी मावलंकर। ठीक है, लोकसभा के पहले अध्यक्ष चेयरमैन कौन थे लोकसभा की, सॉरी स्पीकर कौन थे लोकसभा के? लोकसभा के पहले स्पीकर थे वो थे जी वी मावलंकर यानी गणेश वासुदेव मावलंकर।
तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो है तो इनका तेरह अगस्त दो अठारह को कोलकाता में नवासी साल की उम्र में निधन हो गया, लोकसभा अध्यक्ष थे सोमनाथ चटर्जी। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, किस देश में एशियाई खेल दो अठारह आयोजित किया जाएगा? अभी चल रहा है। Option A Indonesia, B Nepal, C चीन या डी जापान। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप सबको पता होगा। बताइए राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इंडोनेशिया। ठीक है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमबैंक जो है तो शहर में ये गेम चल रहा है और इसका शुभंकर है इस वर्ष का भिन्न भिन्न काका और अतुंग, ये इसका शुभंकर है। ठीक है, तो एशियाई खेल दो अठारह आयोजित किया जाएगा, कहाँ पे चल रहा है ये? चल रहा है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमबैंक में। चलिए पाँचवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, केरल बाढ़ से निपटने हेतु दक्षिणी नौसेना कमान द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का क्या नाम है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, ऑप्शन ए है ऑपरेशन हिम्मत, बी ऑपरेशन मदद, सी ऑपरेशन पानी या डी इनमें से कोई नहीं। आपके पास तीन सेकंड का समय है इसको राइट आंसर देने के लिए। राइट आंसर बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑपरेशन मदद। देखिए दोस्तों, केरल में पिछले जो है तो काफ़ी टाइम से बाढ़ बारिश का पानी लोगों को सामना करना पड़ रहा है। नेवी द्वारा चलाया गया ऑपरेशन मदद के जरिए जो है तो केरल के पहाड़ी इलाकों से लगभग कई लोगों को बचाया जा चुका है। ठीक है, तो ऑपरेशन मदद इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है छठे नंबर का, किस राज्य सरकार ने हाल ही में ऋण माफी योजना का दायरा बढ़ा दिया है? आपको बताना है किस राज्य सरकार ने हाल ही में ऋण माफी योजना का जो दायरा बढ़ा दिया है। ऑप्शन ए है महाराष्ट्र सरकार, बी है बिहार सरकार, सी पंजाब सरकार या डी कर्नाटक सरकार। आपके पास तीन सेकंड का टाइम है इस आंसर को बताने के लिए। राइट आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र सरकार। देखिए दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार ने हाल ही में ऋण माफी योजना का दायरा बढ़ा दिया है और अब किसान के परिवार के सदस्यों को अलग अलग ऋण खाता होने की स्थिति में सभी को इस योजना का लाभ मिलेगा। तो ये छठे नंबर का क्वेश्चन का ऑप्शन है राइट, यानी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। ठीक है, महाराष्ट्र के वर्तमान सीएम है देवेंद्र फडणवीस। ठीक है, देवेंद्र फडणवीस वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। सातवें नंबर का क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज तेरह से सोलह अगस्त तक फिजी की यात्रा पर रवाना हुआ है? Option A I N S Sahyadri, I N S Tarini, I N S Shreshtha या I N S Vikrant. आपको इसका राइट आंसर देने के लिए तीन सेकंड का टाइम है। इसका राइट आंसर है दोस्तों option A I N S Sahyadri. देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि फिजी के साथ अपने द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत बनाने के लिए भारतीय नौसेना का जहाज I N S Sahyadri सद्भावना यात्रा पर सुबह बंदरगाह पहुंचा है। ठीक है, यानी ऑप्शन ए राइट है। आठवें नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के गवर्नर का पद पर रहते हुए निधन हो गया है? Option A Rajasthan, B Chhattisgarh, C Bihar या डी केरल। आपके पास तीन सेकंड का टाइम है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ के। देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल थे बलराम दास जी टंडन का अभी हाल ही में चौदह अगस्त को अंबेडकर अस्पताल में निधन हो गया है। वो पिछले कुछ दिनों से बीमार थे, ठीक है, तो ऑप्शन बी राइट है। अब आपको बता दें कि जो एमपी के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, उनको अतिरिक्त प्रभार मिला है छत्तीसगढ़ के गवर्नर का। तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, उसके साथ साथ एमपी की भी गवर्नर हैं, अतिरिक्त प्रभार संभाल रही छत्तीसगढ़ का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व के किस शहर में हिंदू देवी लक्ष्मी के नाम पर शहर का नाम रखा गया है? Option A Kichijoji Tokyo, B Gongju चीन, या सी तेल अवीव इजराइल, या डी वार्सा पोलैंड। आपके पास तीन सेकंड का टाइम है आंसर देने के लिए। राइट आंसर है ऑप्शन ए किचिजोजी टोक्यो। देखिए दोस्तों, जापान के पास एक शहर है किचिजोजी का हिंदू देवी लक्ष्मी के नाम पर जो है यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दसवें नंबर का, एक सर्वेक्षण के तहत निम्नलिखित में से किसे भारत की सबसे अमीर महिला घोषित किया गया है? Option A Nita Ambani, B Arpita Munjal, C Smita Krishna Godrej या डी किरण नादर। तीन सेकंड का टाइम है आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी स्मिता कृष्णा गोदरेज। देखिए दोस्तों, एक सर्वेक्षण के तहत स्मिता कृष्णा गोदरेज को भारत की सबसे अमीर महिला घोषित किया गया है, यानी ऑप्शन सी राइट है। ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में छत्तीसगढ़ का अतिरिक्त राज्यपाल बनाया गया? आपको बता चुका हूं मैं, तो आप इसका राइट आंसर बताइए, आपको अभी बताया था मैं। इसका राइट आंसर आप सबको पता है ऑप्शन है आनंदीबेन पटेल को, जो तो छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार कार्यभार सौंपा गया है। बारहवें नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय टीम को पहली बार विदेशी धरती पर सीरीज जिताने वाले उस पूर्व क्रिकेट कप्तान का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? ऑप्शन है मोहम्मद अजहरुद्दीन, अजीत वाडेकर, रवि शास्त्री या कपिल देव। राइट आंसर बताने के लिए आपके पास तीन सेकंड का टाइम है। राइट आंसर है ऑप्शन बी अजीत वाडेकर। देखिए दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान तथा पूर्व मुख्य चयनकर्ता अजीत वाडेकर का हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट रैंकिंग्स द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार विश्व का कौन सा शहर रहने के लिहाज से सर्वश्रेष्ठ है? Option A Paris, B London, C Vienna या डी मुंबई। आपके पास तीन सेकंड का टाइम है दोस्तों इसका राइट आंसर देने के लिए।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी वियना ऑस्ट्रिया। देखिए दोस्तों, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट रैंकिंग द्वारा विश्व के 140 शहरों में किए गए सर्वेक्षण के परिणाम स्वरूप जारी आंकड़ों में जो तो वियना प्रथम स्थान पर शामिल रहा है। अगला क्वेश्चन है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट रैंकिंग्स द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार विश्व का कौन सा शहर रहने के लिहाज से सबसे बदतर स्थिति में है? अभी आपने देखा कि सबसे जो है तो अच्छी स्थिति में कौन सा शहर है, अब यहाँ पे देख रहे हैं सबसे बदतर स्थिति में कौन सा है। ऑप्शन ए दमिश्क, बी बनारस, सी कराची या डी डकार। तो इसका राइट आंसर बताने के लिए आपके पास तीन सेकंड का टाइम है। तो इसका राइट आंसर है दमिश्क सीरिया, ठीक, यानी ऑप्शन है। देखिए दोस्तों, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट रैंकिंग्स द्वारा विश्व के 140 शहरों में किए गए सर्वेक्षण के परिणाम स्वरूप जारी आंकड़ों में दमिश्क इस सूची में अंतिम पायदान पर रहा है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस भाषण में भारत द्वारा 2022 में अंतरिक्ष में भेजे जाने वाले किस अंतरिक्ष यान के बारे में जिक्र किया है? ऑप्शन ए अंतरिक्ष यात्रा वाहन, बी मेघयान, सी वायुवेगयान या डी गगनयान। आपके पास तीन सेकंड का समय है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। राइट आंसर है ऑप्शन डी गगनयान। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्वतंत्रता दिवस को जो है तो लाल किले से दिए गए अपने संबोधन में घोषणा की है कि वर्ष 2022 तक गगनयान ले जो है तो लेकर कोई हिंदुस्तानी अंतरिक्ष में जाएगा। तो इसका डी ऑप्शन सही है, ठीक है। तो ये थे पंद्रह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट current affairs के। I hope आप सबके लिए हेल्पफुल रहेगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर दिया करो, हौसला बढ़ता है मोटिवेशन के लिए। साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।